हेलो प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel anoop study में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग एक नए लेसन के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है, यानी पिछले वीडियो में हम लोग लेसन नंबर जो पंद्रह था उसको पूरी तरह से समाप्त कर लिया है, उसका न्यूमेरिकल सॉल्व करके भी। अब आज से हम लोग ये जो सोलह लेसन है, ठीक है, जिसका नाम है प्रकाश का अपवर्तन, ये पढ़ेंगे। और उसके बाद से जैसे हम लोग प्रकाश का परावर्तन पढ़े थे, उसके बाद से गोली दर्पण पे प्रकाश का परावर्तन पढ़े थे, उसी तरह पहले हम लोग प्रकाश के अपवर्तन को समझेंगे, ठीक है, अपवर्तन को, और उसके बाद से इसको लेंसों पे देखेंगे कि लेंसों पे अपवर्तन क्या होता है, उसका नियम क्या है, ठीक है, उस पर क्या क्या सब आएँगे, कैसे न्यूमेरिकल सॉल्व होंगे। ठीक है, तो ये जो लेसन है इसका नाम है आपका क्या, प्रकाश का अप-, अपवर्तन। क्या है? प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है, जैसे हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ा परावर्तन के बारे में, किसके? परावर्तन के बारे में। परावर्तन क्या हो रहा था कि जैसे कोई भी पृष्ठ था, ठीक है, वह गोली पृष्ठ हो या समतल पृष्ठ हो, ठीक है, चिकना होना चाहिए। जब उस पे प्रकाश की किरणें पड़ रही थी तो वो क्या हो जा रही थी, जिस माध्यम से जा रही थी उसी माध्यम में लौट जा रही थी। ठीक है, यानी जिस माध्यम से जा रही थी, जैसे ये माध्यम है हमारा, ठीक है, अब वाई हो चाहे जो भी वाई है, माध्यम था, तो जिस माध्यम से जा रही थी उसी माध्यम में क्या हो रही थी, प्रकाश की किरणें लौट आ रही थी। तो इसे हम लोग क्या बोल रहे थे, प्रकाश का परावर्तन बोल रहे थे। क्या बोल रहे थे, प्रकाश का परावर्तन। लेकिन हमें पढ़ना क्या है, अपवर्तन पढ़ना है। इसमें क्या होगा कि जो प्रकाश की किरणें हैं, ठीक है, आपसे कोई परावर्तन की परिभाषा पूछे, किसकी, परावर्तन की, तो आप बताएँगे कि जब प्रकाश की किरणें जिस माध्यम से जाती हैं, ठीक है, और किसी चिकने पृष्ठ से सतह का, सतह से टकराकर उसी माध्यम में लौट जाती हैं, तो उसे प्रकाश का अपवर्त-, परावर्तन कहते हैं। ठीक है, ये तो हमने बताया था चौदह, चौदह लेसन में, प्रकाश के परावर्तन में। हम लोग पढ़ रहे हैं अपवर्तन, तो अपवर्तन की परिभाषा आप लोग क्या बताएँगे कि कोई की, कोई प्रकाश की किरण, ठीक है, कोई प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से जाके, ठीक है, किसी एक माध्यम से जाए, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये एन, एन वन माध्यम है और यह एन टू माध्यम में प्रवेश कर रही है, क्या कर रही है, एन टू माध्यम में, माध्यम में क्या कर रही है, प्रवेश कर रही है, हमारा एन टू माध्यम है। अब माध्यम कैसा होना चाहिए, ये जो दोनों माध्यम है, ये दोनों माध्यम कैसा होना चाहिए, पारदर्शक होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, पारदर्शक, ठीक है, पारदर्शक माध्यम होना चाहिए। ठीक है, तो कहेंगे कि दो पारदर्शक माध्यम हो जिससे किसी एक माध्यम से प्रकाश की किरण चले, ठीक है, तो वह दोनों माध्यमों के पृथक्कारी तल से, दोनों माध्यमों के पृथक्कारी तल से क्या हो, जिस माध्यम जैसे पृथकारी तल पे जब पड़ेगी तो वह जिस मार्ग से जा रही होगी उस मार्ग से थोड़ा क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी, उस मार्ग से थोड़ा विचलित हो जाएगी। तो इसी को क्या बोलते हैं, इसी घटना को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश का अपवर्तन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रकाश का अपवर्तन। यानी कहेंगे कि दो पारदर्शक माध्यम है, ठीक है, किसी भी एक माध्यम से, ठीक है, या एन टू माध्यम लीजिए या एन वन माध्यम लीजिए, किसी से भी, किसी भी माध्यम से आप क्या करिए, प्रकाश को डालेंगे तो ये जो दोनों माध्यमों का पृथकारी तल है ना, इस पर जब प्रकाश की किरण पहुंचेगी तो जिस माध्यम से, यानी जिस रास्ते से आ रही होगी उस रास्ते से थोड़ा विचलित हो जाएगी। जैसे ये जा रही थी तो ये ऐसे जाती, कैसे जाती, ऐसे, इसको ऐसे करते तो ये ऐसे किरण निकल जाती है, ठीक है। यदि इसका परिवर्तन नहीं, अपवर्तन नहीं होता तो यह सीधे निकल जाती, लेकिन क्या हो गया, इसका अपवर्तन हो गया, यानी अपने मार्ग से थोड़ा विचलित हो गई है, ठीक है। जिस मार्ग से जा रही थी उस मार्ग से थोड़ा विचलित हो गई है। इसी घटना को हम लोग बोलते हैं प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन। यदि यही किरण, समझ गए, यदि यही किरण लंबवत पड़े, इस पृथकारी तल पे लंबवत पड़े, ठीक है, ये हमारा पृथकारी तल है, ये एन वन माध्यम है और ये एन टू माध्यम है, एन टू माध्यम है। यदि यही किरण इस पे यदि लंबवत पड़ती, ठीक है, यदि यही किरण इस पे क्या होती, लंबवत पड़ती, तो वो उसी मार्ग पे क्या हो जाती, निकल जाती, ठीक है, उसी मार्ग पे निकल जाती। और जैसे इसको थोड़ा तिरछा करेंगे, इस यानी लंबवत से होकर किसी अगर 90 थीटा से अगर, ठीक है, 90 डिग्री से यदि उससे कम, ठीक है, उससे कम पे इसको यदि ये ज़्यादा पे इसको आपतित करते हैं तो ये क्या हो जाएगी, अपने मार्ग से विचलित हो जाएगी। जबकि इसको परपेंडिकुलर यानी लंबवत डालेंगे, इस पृथकारी तल पे लंबवत पड़ेगी तो उसी मार्ग पे क्या हो जाएगी, निकल जाएगी, ठीक है। यानी ये जो हम अभिलंब खींचे ना, ये वाला जो अभिलंब, यदि इस अभिलंब पे कोई किरण आती है तो वो अभिलंब के थ्रू ही चली जाती है दूसरे माध्यम में। बात समझ में आई है? तो आप बताएंगे प्रकाश का अपवर्तन का, कोई पूछे आपसे समझाने को कहे, ठीक है। जनरली आपको तो पूछेगा नहीं एग्जाम में, परिभाषा तो नहीं पूछेगा, बस ये कह सकता है कि प्रकाश के अपवर्तन में होता है क्या होता है, तो किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में क्या हो जाती है, चली जाती है, ठीक है, और थोड़ा मार्ग से अपने विचलित हो जाती है, ये सब पूछ सकता, पूछ सकता है, लेकिन आपको परिभाषा नहीं पूछेगा। बात समझ में आई है? चलिए, तो यदि आपसे कोई व्यक्ति पूछे तो आप बताइएगा यही कि दो पारदर्शक माध्यम हो, ठीक है, किसी एक माध्यम से यदि प्रकाश की किरण आपतित हो तो दोनों माध्यमों को जब पृथकारी तल होता है वहाँ से क्या होती है, जब वहाँ पड़ती है वो किरण तो अपने मार्ग से थोड़ा विचलित हो जाती है, और इस घटना को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रकाश का अपवर्तन। इतना समझ गए, ठीक है। अब थोड़ा अपवर्तन का कुछ नियम है, ठीक है, अपवर्तन का नियम है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा समझ लीजिए। ये जो ये है, आप इस, इस किरण को हम लोग बोलते हैं आपतित किरण। क्या बोलते हैं, आपतित किरण।
और उसके बाद से अपवर्तन हो गया है ना इसका, तो इस किरण को बोलेंगे क्या हम लोग? अपवर्तित किरण। क्या बोलेंगे? अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण, आपतित किरण। और ये हमारा अभिलंब है, क्या है ये हमारा? ये वाला अभिलंब है हमारा, अभिलंब। दोनों माध्यमों के पृथकारी तल पे एक लंब हम खींच दे तो उसे क्या बोलते हैं? अभिलंब बोलते हैं। तो अभिलंब और आपतित किरण के बीच जो कोण बनता है ना, ये वाला कोण, इसको हम लोग दिखाते हैं आई से, यानी इस कोण को बोलते हैं हम लोग, यानी आई को बोलते हैं हम लोग आपतन कोण। क्या बोलते हैं? आपतन कोण, आपतन कोण। और अभिलंब और परवर अपवर्तित किरण के बीच, यानी ये जो हमारा अभिलंब है और ये अपवर्तित किरण है, इसके बीच जो कोण बनेगा उसको हम आर से डिनोट करते हैं और आर को कहते हैं अपवर्तित कोण। क्या बोलते हैं? अपवर्तित कोण, अपवर्तित कोण। इतना समझ में आया है, ठीक है ना। चलिएगा, तो क्या होता है कि जो किरण जाती है, यानी जिस माध्यम से, इस माध्यम से किरण आई है, इस माध्यम से जिसको हम डालेंगे उसे क्या बोलते हैं? आपतित किरण। और जब वो अपवर्तित हो जाती है, अपने मार्ग से विचलित हो जाती है, तो उसे क्या बोलते हैं? अपवर्तित किरण। ठीक है, आपतित किरण और अपवर्तित किरण। और इसके दोनों, ये जो पृथकारी तल है, इस पे जो अभिलंब हम लोग खींचेंगे उसे क्या बोलते हैं? अभिलंब। यानी जो लंब खींचेंगे उसे अभिलंब कहते हैं। और अभिलंब और आपतित किरण के बीच जो कोण बनेगा उसे आई से डिनोट करते हैं, उसे आपतन कोण कहते हैं। और अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच बनने वाला कोण को अपवर्तित कोण कहते हैं और इसको डिनोट करते हैं किससे? आर से डिनोट करते हैं। इतना समझ में आया है? इसको एक बार नोट कर लीजिएगा, फिर आगे हम लोग पढ़ते हैं अपवर्तन का नियम। इसके दो नियम हैं, उसको समझते हैं। नोट करिएगा इतना। चलिएगा यहीं पे समझ लीजिए, ठीक है ना। यहीं पे हम बता दे रहे हैं अपवर्तन का जो नियम है, नियम, इसके दो नियम हैं। कितने नियम हैं? दो नियम। पहला नियम क्या कहता है? जैसे प्रकाश के परावर्तन में जो हमारा पहला नियम था, सेम यहाँ पे वही है, यानी प्रकाश का परावर्तन का नियम, प्रकाश का परावर्तन का नियम, परावर्तन का नियम ही क्या है? अपवर्तन का नियम भी है। प्रकाश का अपवर्तन का नियम ही अपवर्तन का नियम है, वो भी कौन सा? पहला वाला, ठीक है। यानी जो प्रकाश का परावर्तन का पहला नियम है, का जो पहला नियम है, यहाँ पे लिख दे हम पहला नियम, यानी जो पहला नियम है वही क्या है? अपवर्तन का भी नियम है। और पहला नियम हमारा क्या कहता है? प्रकाश के परावर्तन का अपवर्तन का दोनों नियम यही कहता है कि जो आपतित किरण होती है, ठीक है, और जो अपवर्तित किरण है और अभिलंब, तीनों कहाँ होते हैं? एक ही बिंदु पे मिलते हैं, यानी एक ही बिंदु से खींचे जाते हैं, ठीक है, एक ही बिंदु पे होते हैं।
और परावर्तन में क्या बताए हैं आप, आप इसका नियम बस यही, ये जो अपवर्तित किरण है ना, यहीं पे क्या हो जाता है, परावर्तित किरण हो जाता है, ठीक है। यानी प्रकाश के परावर्तन में अपवर्तित की जब क्या हो जाता है, परावर्तित हो जाता है। यानी हम लोग प्रकाश के परावर्तन में पढ़े थे कि आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही बिंदु पे होते हैं, ठीक है। और इसमें क्या कहना है, बस आपको अपवर्तित किरण कह देना है, यानी आपतित किरण और अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों क्या होते हैं, एक ही बिंदु पे होते हैं। ये हमारा क्या है, पहला नियम है, ठीक है। यानी आपतित, आपतित किरण, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और क्या, अभिलंब, अभिलंब क्या होते हैं, ये तीनों एक ही बिंदु पे होते हैं। क्या होते हैं, तीनों, तीनों एक ही बिंदु पर होते हैं। ये हमारा क्या है, पहला नियम है, ठीक है। यही हमारा क्या है, पहला नियम है प्रकाश के परावर्तन की, और यही जो है हमारा प्रकाश के अपवर्तन का भी नियम है, ठीक है। बस यहाँ पे जो आपतित किरण है, अपवर्तित किरण है, यहीं पे वहाँ पे चेंज होता है, ठीक है। अपवर्तित किरण होता है अपवर्तन में और परावर्तित किरण होता है किसमें, परावर्तन में। दूसरा नियम क्या कहता है आपसे, दूसरा नियम यहाँ पे देखिएगा, दूसरा नियम इसका, दूसरा नियम कहता है कि किसी एक ही रंग के प्रकाश के लिए, ठीक है, किसी एक ही रंग के प्रकाश के लिए क्या होता है, आपतन कोण की जया और अपवर्तन कोण की जया का जो अनुपात होता है एक नियतांक के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। यानी एक ही रंग के लिए, एक ही, एक ही रंग के प्रकाश के लिए, प्रकाश के लिए जो आपतन कोण की जया है, आपतन कोण क्या है हमारा, आई है, इसका जो जया, जया मतलब क्या होता है, साइन, ठीक है। यानी हम जो जया कह रहे हैं, जया, इसका साइन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, जया बोलते हैं, ठीक है। कॉस को क्या बोलते हैं, कोज्या, टेन को इस पर जैसे, तो आपतन कोण की जया और अपवर्तन कोण की जया का जो अनुपात है, अनुपात मतलब बटा जो है, ये किसके बराबर होता है, नियतांक के बराबर होता है, नियतांक के बराबर होता है। यदि हम इसके तरह हम एन वन माध्यम और एन टू माध्यम लिए हैं तो इसके जगह पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसी फार्मूले को, इसी फार्मूले को हम लोग लिख सकते हैं ऐसे कि जो साइन आई अपान जो साइन are है बराबर हो जाएगा पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक, इसको ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। यानी किसी एक माध्यम का किसी दूसरे माध्यम के सापेक्ष अपवर्तनांक निकालें, यानी पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक को हम लिख सकते हैं साइन आई बटा साइन are, ठीक है। यानी पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक, ये हमारा क्या हो जाएगा, sine I upon sine R. ये इसी, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्नेल का नियम बोलते हैं। कोई पूछे कि स्नेल का नियम है तो बता दीजिए, फार्मूला आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं, स्नेल का, स्नेल का नियम कहते हैं इसे, क्या बोलते हैं? स्नेल का नियम कहते हैं, ठीक है। चलिएगा, तो ये फार्मूला नोट कर लीजिएगा। और ये इतना समझ में आया, जिसके दोनों नियम, दोनों नियम समझ में आ गया, बस ये आप लोग फार्मूला नोट कर लीजिएगा, ये वाला फार्मूला, ठीक है। चलिए उसके बाद से हम लोग देख लेते हैं जो हमारा जो माध्यम होता है, ठीक है, यानी प्रकाश की किरण किस माध्यम से, दो ही माध्यम होता है हमारा अपवर्तन में, एक सघन होता है, एक विरल माध्यम होता है। इसी में प्रकाश कभी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, विरल माध्यम से सघन में तो जाएगी, तो कंडीशन क्या होगा उसका वो समझ लेते हैं कि किरण झुकेगी कि दूर हटेगी या विलंब से, उसको समझना है, ठीक है। तो नोट करिएगा इसको, समझते हैं माध्यम के बारे में। चलिए अब हम लोग देखते हैं माध्यम के बारे में पढ़ रहे हैं, माध्यम, ठीक है। माध्यम स्पेशली हमारा इसमें पढ़ेंगे तो दो माध्यम पढ़ेंगे, एक क्या पढ़ेंगे, सघन माध्यम, सघन माध्यम, और दूसरा विरल माध्यम, ठीक है। सघन माध्यम और विरल माध्यम। आप सघन माध्यम किसे कहेंगे तो अधिक आपेक्षिक घनत्व वाले, अधिक आपेक्षिक घनत्व वाले क्षेत्र को, घनत्व वाले क्षेत्र, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, सघन माध्यम बोलेंगे। और विरल माध्यम किसे बोलेंगे, इसका अपोजिट यानी कम आपेक्षिक घनत्व वाला क्षेत्र, आपेक्षिक घनत्व वाला क्षेत्र, यानी जिसका, जिस क्षेत्र का आपेक्षिक घनत्व क्या होगा, ज्यादा होगा, उसे हम सघन माध्यम कहेंगे। और जिस क्षेत्र का आपेक्षिक घनत्व क्या हो, कम होगा, उसे क्या बोलेंगे, विरल माध्यम। आपेक्षिक घनत्व क्या होता है हमारा, आपेक्षिक घनत्व, आपेक्षिक घनत्व क्या होता है, जैसे किसी भी पदार्थ का घनत्व हो ना, उस घनत्व में आप क्या करिए, जल के घनत्व से डिवाइड कर दीजिए, यानी यहाँ पे आप पदार्थ का घनत्व लिख सकते हैं, जिस पदार्थ का आपेक्षिक घनत्व निकालना हो उस पदार्थ का घनत्व और बटे में क्या, जल का घनत्व या पानी का घनत्व, ठीक है। पानी का घनत्व स्पेशली हम कितना लेते हैं, एक हजार, कितना लेते हैं, एक हजार, ठीक है। तो कोई भी किसी भी पदार्थ का घनत्व निकालना हो, ठीक है, उसमें क्या करिए आप एक हजार से भाग कर दीजिएगा तो आप उसका क्या निकल जाएगा, आपेक्षिक घनत्व निकल जाएगा, यदि आपको आपेक्षिक घनत्व निकालने की बात की गई हो, ठीक है। जबकि हम लोग एक लेसन में आपेक्षिक घनत्व का कई सारे फार्मूले पढ़े हैं, ठीक है, हाँ चलिएगा, तो उसमें भी ये फार्मूला आपको दिखा होगा कि आपेक्षिक घनत्व बराबर पदार्थ का घनत्व बटे में पानी का घनत्व या जल का घनत्व।
समझ में आ गया? तो सघन माध्यम और विरल माध्यम, अधिक अपेक्षित घनत्व वाले क्षेत्र को सघन माध्यम और कम अपेक्षित घनत्व वाले क्षेत्र को विरल माध्यम। और सघन या विरल से ये समझिए कि सघन मतलब क्या होता है, घना, यानी उसमें जो अणु होंगे पास पास होंगे। क्या होंगे? पास पास, एकदम एक दूसरे से बहुत करीबी करीब में होंगे। विरल मतलब थोड़ी स्पेस होगी, ठीक है, क्या होगा, मतलब कम घना होगा। जैसे यही दो माध्यम है, ठीक है, तो इसमें जो अणु है ये समझिए इतना पास पास है, तो इस माध्यम को हम क्या बोलेंगे, सघन माध्यम बोलेंगे। क्या बोलेंगे इस माध्यम को? सघन माध्यम बोलेंगे, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, सघन माध्यम। और ये जो माध्यम है हमारा, इसमें जो अणु है क्या है, बहुत दूर दूर है, ऐसे हैं, तो इस माध्यम को क्या बोलेंगे, विरल माध्यम। क्या बोलेंगे, विरल माध्यम, ठीक है। क्या होता है सघन और विरल माध्यम में कि जब मान लीजिए प्रकाश की किरण जा रही हो सघन माध्यम से विरल माध्यम में, ठीक है, कहाँ जा रही हो, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो, तो जब इस पे जो अभिलंब खींचेंगे ना, ये जो हमारा अभिलंब है, अभिलंब है, तो जब सघन माध्यम से प्रकाश जाएगी विरल माध्यम में तो ये क्या होगी, अभिलंब से दूर हट जाएगी। क्या हो जाएगी, अभिलंब से दूर हट जाएगी, ठीक है। और यही यदि कहाँ, कहाँ से जाए, विरल से सघन माध्यम में जाएगी, यानी यहाँ पे देख लीजिए डायग्राम इसका, जैसे हमारा ये हो गया सघन माध्यम, या इधर विरल बना लेते हैं, उधर सघन, ठीक है। ये हो गया हमारा विरल माध्यम और ये हो गया हमारा सघन माध्यम, ठीक है। ये हो गया हमारा सघन और ये तो विरल है ही, ठीक है ना। तो जब विरल से सघन माध्यम में जाएगी प्रकाश की किरण, विरल से सघन माध्यम में, तो ये क्या होगी, अभिलंब की तरफ झुक जाती है। क्या होती है, अभिलंब की तरफ झुक जाती है। जब अपवर्तन होगा इसका तो अभिलंब की तरफ झुक जाएगी, और जब सघन से विरल में जाएगी तो क्या होगी, अभिलंब से दूर हट जा रही है, इधर क्या हो रही है, अभिलंब की तरफ झुक जा रही है। तो ये कंडीशन होती है, ठीक है। आ, बात कर लें कि मान लीजिए जब प्रकाश सघन से विरल में जाएगी या विरल से सघन में जाएगी तो उसके तरंगदैर्ध्य, आवृत्ति या वेग पे तो कोई भी प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो प्रभाव किस पे किस पे पड़ता है, तो जब, ठीक है, इसको मिटा दें, इस फार्मूले को आप लोग नोट कर लीजिएगा, इसको मैं मिटा दे रहा हूं। क्या होता है कि जब वस्तु क्या हो, विरल से सघन माध्यम में आ रही हो, सघन माध्यम में, ठीक है, तो सघन माध्यम में आएगी तो जो प्रकाश होता है, ठीक है, प्रकाश जो होता है हमारा, उसका वेग, उसका वेग होता है और क्या होता है, तरंगदैर्ध्य होता है, तरंगदैर्ध्य होता है, और क्या होता है, आवृत्ति, ठीक है, आवृत्ति प्रकाश के किरण में, ठीक है। तो इस पे क्या प्रभाव पड़ता है और विरल माध्यम में इस पे क्या प्रभाव पड़ता है, वेग पे और तरंगदैर्ध्य पे, तरंगदैर्ध्य पे और किस पे, आवृत्ति पे। तो जो प्रकाश की किरण है, ठीक है, यानी जो प्रकाश की किरण है वह जब सघन माध्यम में हो, कहाँ पे हो, सघन माध्यम में हो, तो जैसे विरल माध्यम से, यहाँ से जैसे विरल माध्यम से सघन माध्यम में गई है ना, तो उसका वेग क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और आवृत्ति भी क्या हो जाती है, सॉरी तरंगदैर्ध्य भी क्या हो जाता है, तरंगदैर्ध्य जो भी है ये भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। कब, सघन माध्यम में। और आवृत्ति क्या होती है, अपरिवर्तित रहती है, अपरिवर्तित रहती है, ठीक है। और वहीं जब विरल माध्यम में प्रकाश जाती है तो क्या होता है, वेग अधिक हो जाता है और तरंगदैर्ध्य, तरंगदैर्ध्य भी क्या हो जाता है, अधिक हो जाता है, और आवृत्ति क्या होती है, अपरिवर्तित रहती है। यानी दोनों कंडीशनों में जो आवृत्ति होता है इस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, बस उसके जो प्रभाव पड़ते हैं वेग और तरंगदैर्ध्य पे ही प्रभाव पड़ते हैं। सघन माध्यम में क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और विरल माध्यम में क्या हो जाता है, ज्यादा होता है। सघन में क्यों कम हो जाएगा, क्योंकि इसमें पदार्थ के अणु क्या है, ज्यादा है। आप ही, आप ही को अगर किसी भीड़ भाड़ में दौड़ने के लिए कह जाए, कह दिया जाए तो आप धीमे से दौड़ेंगे, ठीक है। यहीं थोड़ा उसमें लोग बहुत दूर दूर हैं, कम भीड़ है, तो उसमें आप तेजी से दौड़ सकते हैं, और ज़्यादा भीड़ भाड़ में धीरे से दौड़ेंगे। तो सेम कंडीशन यही होता है प्रकाश का भी। यहाँ पे ज़्यादा भीड़ भाड़ है, ठीक है, यहाँ पे और वो ज़्यादा पास पास में है, तो क्या होगा, जनरली भाई जो प्रकाश है उसका वेग कम हो जाएगा, तरंगदैर्ध्य कम हो जाएगी, लेकिन उसके आवृत्ति पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और यहीं पे जब ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में आ रही है तो यहाँ पे क्या है, बहुत दूर दूर अणु है, ज़्यादा डिस्टेंस है, तो क्या होगी, इसमें वेग थोड़ा तेज हो जाएगी, उसका वेग अधिक हो जाएगा, तरंगदैर्ध्य अधिक हो जाएगा। बात समझ में आई है, यही कंडीशन होता है। और ये वाला फॉलो आप लोग समझिएगा इसको कि सघन से विरल में जाते हैं तो अभिलंब से दूर हट जाता है, और विरल से सघन में जाता है तो अभिलंब की तरफ झुक जाता है। इतना है आपके किससे माध्यम से रिलेटेड इतने फैक्ट्स हैं, समझ में आया है। चलिएगा नोट कर लीजिएगा। और आपको एक डायग्राम दिखा दिया जा रहा है, जो ये वाला मैं बताया हूँ ना कि सघन और विरल माध्यम में जो जाती है प्रकाश की किरण, तो प्रकाश के वेग पे क्या प्रभाव पड़ता है, प्रकाश की आवृत्ति पे क्या प्रभाव पड़ता है, और प्रकाश के तरंगदैर्ध्य पे क्या प्रभाव पड़ता है। इसके इस ये जो गुणधर्म हैं इनके बदलाव को इस डायग्राम द्वारा आपको दिखाया जा रहा है, इसको देख लीजिए, शॉर्ट स्क्रीन करके रख लीजिएगा।
चलिएगा और इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अपवर्तनांक एवं प्रकाश की चाल में संबंध। अपवर्तनांक एवं प्रकाश की चाल में संबंध को देखते हैं, तो इसको नोट कर लीजिए। देखिए जो, जो हमारा अपवर्तनांक है, अपवर्तनांक और किसमें, प्रकाश की चाल में, प्रकाश की चाल में संबंध, यही हम पढ़ना है ना, संबंध क्या होता है। तो संबंध जनरली आप जो फार्मूला है देख लीजिए और मैं समझा दे रहा हूं। अपवर्तनांक n बराबर होता है प्रकाश की चाल, किसकी चाल, प्रकाश की चाल, और बटे में किसकी, जिसका भी जि, जिस पदार्थ का भी निकालना हो, जिस पदार्थ में, ठीक है, उसकी चाल। तो पदार्थ में, पदार्थ में प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, ठीक है, यही हमारा रिलेशन होता है। अब जिस पदार्थ के सापेक्ष आपको निकालना है तो वैसे निकाल सकते हैं। जैसे प्रकाश की चाल हमने यहाँ पे रखे हैं और वो किसमें हो, और यहाँ पे पदार्थ की चाल, ठीक है। अब कंडीशन आपके हिसाब से जो भी माध्यम रखना चाहते हैं वो माध्यम रख सकते हैं। जैसे मैं वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक निकालूं, किसके सापेक्ष, वायु के सापेक्ष, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक मैं निकालना चाहूं, कांच का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक तो क्या हो जाएगा, किसके सापेक्ष निकाल रहे हैं, वायु के ना, तो वायु को पहले लिखेंगे, यानी ए से हम एयर, ए वायु को दिखा रहा है, उसके बाद से अपवर्तनांक का सिंबल लगाएंगे एन, और किसके सापेक्ष, कांच के यानी ग्लास के, तो बराबर हो जाएगा किसका, किस निकाल रहे हैं ए के सापेक्ष यानी वायु के ना, तो यहाँ पे वायु की वायु में प्रकाश की चाल हो जाएगी, वायु, वायु में प्रकाश की चाल और बटे में किसका निकाल रहे हैं, कांच का, तो जिसका निकालेंगे उसको बटे में कर देंगे, यानी कांच का, कांच में प्रकाश की चाल, कांच में प्रकाश की, प्रकाश की चाल। और जनरल हमें पता है कि वायु में जो प्रकाश की चाल होती है वो कितना होता है, तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक है। और अपवर्तनांक आपको याद होना चाहिए, वो दिया रहता है, ठीक है, कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कितना होता है, जनरली दिया रहता है। तो आप कांच में प्रकाश की चाल ज्ञात कर सकते हैं, या कांच में प्रकाश की चाल ज्ञात है तो उसको रख के और फिर क्या करेंगे, अपवर्तनांक निकाल सकते हैं कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कितना होगा, ठीक है। तो जो वैल्यू दी रहेगी वो उसे आप हिसाब से निकाल सकते हैं। जैसे यहीं पे पूछ दे कि वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक कितना होगा, तो उसका फार्मूला क्या बन जाएगा, वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक यानी वाटर का अपवर्तनांक हो जाएगा क्या, तो प्रकाश का चाल, प्रकाश की चाल किसमें, प्रकाश की चाल किसमें, जल में, सॉरी चल लिख रहे हैं, जल में, और प्रकाश की चाल किसमें, सॉरी यहाँ पे वायु होगा ना, क्योंकि वायु के सापेक्ष निकाल रहे हैं तो यहाँ वायु हो जाएगा, और प्रकाश की चाल किसमें, जल में, जल का निकालना है, तो जिसका निकालना हो उसे बटे में रख देते हैं, ठीक है। यही निकालना हो कि कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, तो क्या हो जाएगा, कांच के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक एन डब्ल्यू जी बराबर हो जाएगा यहाँ पे प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल किसमें, कांच में, और किसका निकाल रहे हैं, जल का ना, कांच के सापेक्ष जल का निकाल रहे हैं, तो प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल किसमें, जल में। यही निकालना होता है जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, तो यही क्या होता है, क्या हो जाता है, डब्ल्यू एन जी बराबर हो जाता प्रकाश की चाल। अब ऐसे फार्मूला आप लोग बना सकते हैं ना, जिसके सापेक्ष जिसका भी निकालना हो, प्रकाश की चाल किसमें, जल में, और बटे में क्या हो जाएगा, प्रकाश की चाल किसमें, कांच में, प्रकाश की चाल किसमें, कांच में। यही रिलेशन होता है, ठीक है, ऐसे आप लोग कर सकते हैं। यदि आपको एक फार्मूला याद रखना हो कि जो यदि कोई भी माध्यम है, ठीक है, उसको श्रेणी क्रम में हम रख दे, जैसे कांच और जल है, ठीक है, यहाँ पे जैसे वायु है, ये हो गया हमारा माध्यम वायु, फिर हो गया हमारा क्या, कांच, उसके बाद से क्या हो गया, जल, ठीक है। तो इसके सापेक्ष इस, इसका अपवर्तनांक, इसके सापेक्ष इसका अपवर्तनांक और इसके सापेक्ष इसका अपवर्तनांक यदि निकाले तो इन तीनों का जो अपवर्तनांक होता है उनका गुणनफल क्या होता है, एक होता है। या वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक या कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक निकालें तो इसका सापेक्ष, इसका जो गुणनफल होता है वो क्या होता है, वन के बराबर होता है। यानी हम कह सकते हैं, कहाँ पे लिखें, यहीं पे नीचे लिख दें इसको मिटा के, ठीक है। यानी यदि हमें निकालना हो कि जैसे यहीं पे, यहीं पे है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक दिया है, ठीक है, और फिर पूछ दे कि कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक कितना होगा, यानी यदि उसमें उसका व्युत्क्रम निकालना हो तो इनका जो व्युत्क्रमों का गुणनफल होता है वो एक के क्या होता है, बराबर होता है। यानी ए एन जी, इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, जी एन ए बराबर कितना हो जाएगा, एक, ठीक है। इनका जो व्युत्क्रमों का होता है गुणनफल वो क्या होता है, बराबर होता है। यदि यही तीन माध्यमों के लिए जाए, यानी इन माध्यमों के लिए लिया जाए तो क्या हो जाएगा, ए एन डब्ल्यू गुणे क्या हो जाएगा, डब्ल्यू एन ये जी गुणे, अब वायु के सापेक्ष ले लेंगे किसका, ग्लास का, यानी क्या हो जाएगा, ए जी एन ए हो जाएगा, ए एन जी बराबर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है, यानी जो व्युत्क्रमों का गुणनफल होता है इनके माध्यमों का, उनका योगफल क्या होता है, गुणनफल क्या होता है, सदैव एक के बराबर होता है। अब यहाँ से जिसका भी मान निकालना हो आप उसको पक्षांतर करके मान निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक है। और एक बात याद रखिएगा कि जिसके सापेक्ष जिसका अपवर्तनांक निकालना होता है तो जिसके सापेक्ष निकालेंगे उसको ऊपर लिखेंगे, ठीक है, और जिसके, जिसका निकालेंगे उसको नीचे लिखते हैं। ये बात आपको याद रहेगी तो आप किसी के सापेक्ष किसी मतलब न्यूमेरिकल सॉल्व करने में आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है, दिक्कतें नहीं आएंगी। बस ये याद रखना चाहिए कि जो जिसके सापेक्ष निकालेंगे उसको ऊपर लिखते हैं और जिसका निकालते हैं उसको नीचे लिखते हैं। बात समझ में आई है? चलिएगा, इतना नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ये फार्मूला नोट कर लीजिएगा। और ये समझ में आया ना कैसे करेंगे, ठीक है ना, तो चलिए नोट कर लीजिए। फिर हम लोग देखते हैं अपवर्तनांक का गहराई से संबंध। किससे? गहराई से। ये तो हो गया अपवर्तनांक का प्रकाश से संबंध हो गया, प्रकाश की चाल से। अब हम देखेंगे अपवर्तनांक का गहराई से संबंध, यानी यदि जैसे पानी में हम देखते हैं ना कोई चीज़ तो उठी हुई दिखती है, तो उसी, उसी पे उसको कैसे सॉल्व करेंगे, यानी उसकी आभासी गहराई वास्तविक गहराई कैसे निकालेंगे, उसके लिए फार्मूला आएगा जो आपको आगे देखने के पढ़-, पढ़ने को मिलेगा, हमें देखने को भी मिलेगा अपवर्तनांक का गहराई से संबंध से। तो इसको नोट करिएगा, फिर देखते हैं उसे। अब क्या देखेंगे, अपवर्तनांक और गहराई में संबंध, और गहराई में संबंध, ठीक है। तो ये आप भी अनुभव किए होंगे क्या कि जैसे आप जल में देखेंगे ना, ठीक है, तो जो वस्तु किसी जल में रखी गई है तो आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि जो उसकी वास्तविक गहराई यानी जितना वो गहरा है उतना गहरा प्रतीत नहीं होता है, कुछ कम प्रतीत होता है, ठीक है, कुछ कम प्रतीत होता है। जैसे मान लीजिए बाल्टी ही है, बाल्टी में आप कोई सिक्का डाल दें तो जो बाल्टी की गहराई है मान के चलिए वो डेढ़ फीट है, तो जो सिक्का हो आपको ऐसे देखेंगे जल भरा उसमें तो देखेंगे तो लगेगा कि वो एक फीट या बारह, चौदह इंच या ऐसे कुछ ऐसा प्रतीत होगा, यानी जो वास्तविक गहराई होगी उससे कम ही प्रतीत होगा उसकी आभासी गहराई, ठीक है। तो इसी कंडीशन में हम बता सकते हैं कि जो वास्तविक गहराई होता है और जो आभासी गहराई होता है उसी का जो अनुपात होता है वो क्या होता है, अपवर्तनांक के बराबर होता है। यानी हम लिख सकते हैं अपवर्तनांक, अपवर्तनांक बराबर क्या लिख सकते हैं, वास्तविक गहराई, वास्तविक गहराई बटे में आभासी गहराई। ये फार्मूला और ये, ये जो टॉपिक है इसको ध्यान से पढ़ लीजिए क्योंकि इससे क्वेश्चन आपको बन सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। आभासी आभासी गहराई, और बनते भी हैं। यही होता है अपवर्तनांक बराबर क्या होता है, वास्तविक गहराई बटे में आभासी गहराई। और जैसे आप हमने अपवर्तना और प्रकाश की चाल के बारे में पढ़ा ना, वैसे जिसके सापेक्ष इसको निकालना है, जिसके सापेक्ष निकालेंगे उसको ऊपर रख देंगे और जिसको, जिसके सापेक्ष निकालना, जिसका निकालना होगा उसको नीचे रख देंगे, ठीक है। क्या करेंगे, उसको नीचे रख देंगे। बात समझ में आई है? तो यही फार्मूला होता है आपका, ठीक है। जिसका भी निकालना हो, ठीक है, उसको आप कर सकते हैं, ठीक है। यदि कांच का निकालना हो तो जो हमारा कांच का अपवर्तनांक होता है वो कितना होता है, कांच का अपवर्तनांक एक बटा अरे एक दशमलव पाँच होता है। और जल का अपवर्तनांक कितना होता है, जल का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन ऐसे होता है। या इसको लिख दे तो इसको लिखते हैं चार बटा तीन, और इसके क्या, इसको क्या लिख देंगे, इसको लिख सकते हैं आप कितना, तीन बटा दो, ठीक है, तीन बटा दो, क्योंकि तीन बटा दो है तो भाग करेंगे तो इतना ही जाएगा। तो ये अपवर्तनांक होते हैं, कांच का अपवर्तनांक कितना होता है, जल का अपवर्तनांक कितना होता है। यदि यहाँ पे आप देख के लिख दें कि अपवर्तनांक जो जल का इतना है बराबर क्या हो जाएगा, हम जली में, जली में तो जनरली हम जली में देखते हैं, जल में कुछ चीज़ को डाल के देखेंगे तो उसकी आभासी जो स्थिति, आभासी गहराई है कुछ कम, कम प्रतीत होती है वास्तविक गहराई से। तो मान लीजिए जल का अपवर्तनांक कितना है, बटे में ये, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे वास्तविक गहराई, आभासी अगर गहराई निकाले तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे वास्तविक गहराई और बटे में आभासी गहराई, आभासी गहराई हमें निकालना क्या है, आभासी गहराई, ठीक है। तो आभासी गहराई बराबर क्या हो जाएगा, आभासी गहराई बराबर क्या हो जाएगा, देखिए आभासी गहराई इसमें तिर्यक गुणा होगा ना, तो क्या होगा, ये यहाँ पे आएगा, ठीक है, और ये तीन ऊपर जाएगा, और फिर इसके इसमें मल्टीपल में है तो फिर इसको भेजेंगे तो ये बटा में आ जाएगा, यानी हो जाएगा वास्तविक गहराई, वास्तविक गहराई गुणे तीन बटा चार हो जाएगा, तीन बटा चार हो जाएगा, ठीक है, तीन बटा चार हो जाएगा। यहाँ से हम यह फार्मूला ये बना सकते हैं कि आभासी गहराई बराबर, आभासी गहराई बराबर, गहराई बराबर आप क्या लिख सकते हैं, वास्तविक वास्तविक गहराई, वास्तविक गहराई गुणे वन अपान एन लिख सकते हैं, वन अपान एन, ठीक है। ये फार्मूला आप बना सकते हैं, क्योंकि एन का मान जब रखेंगे यहाँ पे चार बटा तीन तो फिर तीन ऊपर चला जाएगा, यानी तीन बटा चार हो जाएगा। तो ये फार्मूला आप निकाल सकते हैं, ठीक है, जल के लिए कि जल का आभासी गहराई निकाले तो वास्तविक गहराई गुणे वन अपान एन, ये फार्मूला आप लोग नोट कर लीजिएगा, न्यूमेरिकल सॉल्व करने में आपको मदद करेंगे, ठीक है। और ये टॉपिक आपको समझ में नहीं आएगा तो एक बार पुनः रिवर्स करके देख लीजिएगा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट से आपसे, इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं, ठीक है। अब कुछ देख लेते हैं अपवर्तन पे आधारित कुछ घटनाएं देख लेते हैं। इसको मिटाएं, इसको नोट कर लीजिए आप लोग।
क्या देखिए, अपवर्तनांक पर आधारित कुछ घटनाएं, कुछ घटनाएं। देखिएगा, जैसे हम लोग अभी पढ़े ना अपवर्तनांक और गहराई में संबंध, तो जैसे हम लोग कोई भी वस्तु है, ठीक है, यदि वह कहाँ रखी गई हो, जल में रखी गई हो, जल में, किसमें रखी गई हो, जल में, ये हमारा जल है, इसमें कोई वस्तु रखी गई है, जैसे मान लीजिए ये वस्तु है रखी गई है इसमें, ठीक है, तो रखी गई है तो जाहिर सी बात है हम ज, ये जल है, ठीक है, हमारा ये क्या है, जल है, और ये कहाँ से हम देखेंगे, तो वायु यानी विरल माध्यम से देखेंगे, तो हमारा जो जल है वो कौन सा माध्यम हो जाएगा, सघन माध्यम हो जाएगा। कौन सा माध्यम हो जाएगा, सघन। और वायु कौन सी माध्यम हो जाएगी हमारी, विरल माध्यम। कौन सी माध्यम, विरल माध्यम। तो जैसे हम खड़े हैं ऐसे बाल्टी में जल रखें उसमें चीज को देखेंगे तो वो क्या होती है, उसकी आभासी जो गहराई है वास्तविक गहराई से कम प्रतीत होती है। उसी तरह हम विरल माध्यम से यदि सघन माध्यम में रखी हुई किसी चीज को देखेंगे, कहाँ से, विरल माध्यम से देखें, कहाँ पे रखी हो वो वस्तु, सघन माध्यम में रखी हो, तो क्या होगा, उसका जो आभासी गहराई है वो वास्तविक गहराई से कम प्रतीत होगा। यानी वास्तविक गहराई चार हो, ठीक है, तो उसकी जो आभासी गहराई है तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव आठ या तीन, ऐसे उसको हमें क्या होगा, मालूम चलेगा, ठीक है। तो यदि हम मान लें, क्या मान लें कि जो हमारा विरल माध्यम है, यानी विरल माध्यम क्या होता है, ठीक है, रेरर माध्यम, मीडियम, ठीक है, और सघन माध्यम को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं डेंसर मीडियम। क्या बोलते हैं, डेंसर मीडियम, ठीक है। तो यदि हमारा विरल माध्यम और ये डेंसर माध्यम है, तो यदि विरल माध्यम के सापेक्ष डेंसर माध्यम यानी विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम का जो अपवर्तनांक, तो किसके सापेक्ष, विरल माध्यम के, तो विरल माध्यम रे, रेयर बोलते हैं, तो इसमें से आर ले रहे हैं और इसमें से डी ले ले रहे हैं, ठीक है, क्या ले रहे हैं, डी, और इसमें से इसका पहला लेटर आर, यानी विरल माध्यम के सापेक्ष किसका अपवर्तनांक, सघन माध्यम का अपवर्तनांक ये हो, तो क्या होता है आपका, वही बन जाएगा फार्मूला क्या, वास्तविक गहराई वस्तु की वास्तविक गहराई, वास्तविक गहराई और बटा में वस्तु की आभासी गहराई, वस्तु की आभासी गहराई। जो हम गहराई और अपवर्तनांक में संबंध है वही फार्मूला है। और जैसे हमने प्रकाश और अपवर्तनांक के बीच संबंध निकाला था, जिसके सापेक्ष निकालते हैं उसको पहले लिखते हैं और जिसका निकालते हैं उसको बाद में लिखते हैं और एन लगाते हैं अपवर्तनांक, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, विरल माध्यम के सापेक्ष सघन माध्यम का अपवर्तनांक आर एन डी हो तो क्या फार्मूला बन जाएगा, वस्तु की वास्तविक गहराई बटे में वस्तु की आभासी गहराई बन जाएगा, ठीक है। ये तो हमारा फार्मूला बन गया, लेकिन हम पढ़ क्या रहे हैं, अपवर्तनांक पे आधारित कुछ परिघटनाएं। तो ये हो जाता है। तो ऐसे ही जब इसी पे निकालेंगे हम, तो जैसे जल में वस्तु को, किसी भी वस्तु को रखेंगे जल में, तो क्या होता है, उसकी जो गहराई होती है कम प्रतीत होती है, ठीक है, कम प्रतीत होती है। किसके कारण, अपवर्तनांक के, अपवर्तन के कारण। यदि जल में कोई हम छड़ रखे हैं तो वो टेढ़ी दिखाई देगी, किसके कारण, तो अपवर्तनांक के कारण, ठीक है। आसमान में रात के समय जो तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं वो भी किसके कारण दिखाएंगे, तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण, ठीक है। यदि किसी बर्तन में कोई सिक्का रखा गया है वो दिखाई ना दे, अदृश्य सिक्का हो, यदि उसमें जल डालेंगे तो वो सिक्का दिखाई देने लगता है, ये भी किसका कारण है, अपवर्तन के ही कारण है, ठीक है ना। तो यही कुछ अपवर्तन, अपवर्तन पे जो आधारित परिघटनाएं हैं उनको हम समझे। यहाँ पे अपवर्तन है, ठीक है ना, अपवर्तनांक नहीं अपवर्तन। तो अपवर्तन पे यही कुछ आधारित क्या है, परिघटनाएं हैं। और कुछ है जैसे सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का क्षैतिज के नीचे हो जाने पर भी दिखाई देता है। क्या होता है, जैसे सूर्योदय या सूर्यास्त के समय यदि सूर्य क्या हो, क्षैतिज पे हो, क्षैतिज मतलब एकदम पृथ्वी के सिमिलर हो, समांतर हो, तभी वो दिखाई देता है। वो उसका कारण क्या है, हमारा अपवर्तन ही कारण है, प्रकाश का अपवर्तन ही कारण है, ठीक है। तो यही सब घटनाएं हैं अपवर्तन पे आधारित। तो समझ गए आप लोग। चलिए तो इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। अगले वीडियो में देखेंगे क्रांति कोण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकाश का विक्षेपण, प्रिज्म, वस्तुओं का रंग कैसे निर्धारित करेंगे, ये सब देखेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लीजिएगा, और जो लोग चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएगा, ताकि हम लोग जब भी वीडियो अपलोड करेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में आगे जो टॉपिक हैं बचे हुए उनके साथ। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।